आज मैं बात करने वाला हूँ Q6 की जो exercise 5.3 है हमारी चल रहे है आप किमेटिक प्रोगरेशन इसमें Q6 की मैं बात करूँगा इससे पहले सभी Q6 मैंने detail में समझाया है आपको अच्छे से explain किया है तो किसी ने अगर previous class अटेंड नहीं करी है तो वीडियो के description में लिंक मिल लास्ट तर्म ओफ एन 80 आर 17 एंद 350 यान कि पहला पद हमें दे रखा है और लास्ट पद हमें दे रखा है कितना 17 और 350 if the common difference is 9 how many terms are there and what is their sum मतलब common difference भी हमें दे गया मतलब discussion में देखी क्या क्या सीज़े दी गई है इस solution में हमें पहला पद दिया गया है कितना 70 given जो है हमें conditions और हमें last term दिया गया है मतलब last को आप यह भी एक सकते है 350 और D दिया गया है हमें कितना दिया गया है D दिया गया है 9 ठीक है D हमें 9 दिया गया है अब हमें बताना क्या क्या है यह तो given condition होगी कि हमें given क्या क्या है और हमें find क्या करना है number of terms find करना है और उन terms का sum कितना होगा यह find करना है यह दोनों चीजे हमें अच्छे से find करने हैं, तो कैसे हम approach करेंगे, सबसे पहले तो हमें क्या चाहिए, देखे, N की value तो चाहिए, तभी Sn निकलेगा, बिना N के Sn निकल सकता है, तो N कहां से find करेंगे, जो given condition उससे N find निकल सकते हैं, number of pad तो निकाली सकते हैं, क्योंकि हमें Nth pad दे रखे हैं, ठीक है, क्योंकि देखे, N का formula क्या होता है, N का formula होता है, A plus N minus 1 into D, अब यहां से N निकाल सकते हैं, क्योंकि A भी दिया गया है, D भी दिया गया है, और N भी दिया गया है, रख दो सारी values, यह देखे 350 यहां रख दिया हमने, A की value 17 रख दी, N minus 1 into D की value कितरी द इसको simplify कर लीजे, 350 बराबर कितने आजाएगा, सोरी यहां पर प्लस आएगा, ठीक बीच पर प्लस आएगा, 17 plus 9 N minus 9, आब इसको और सोल कर दीजे, 350, 9 N plus 17 में से 9 यह तो कितने बचेंगे, 8 बचेंगे, अब इस 8 को आप इधर लेएगे, जब यह 8 इधर आएगा, तो यह मा माइनस करतीजे, तो 342 बराबर 9 N, अब N की वैल्यू फैंड करतीजे, 342 बाइन जिक तो N की वैल्यू है, यह क्या आएगी, 9 27, 9 27 से कट गया, ठीक है, 7 बचेंगे, बचेंगे, तो N की वैल्यू देखिए, हमारे पास आगे कितनी, 38, N निकल लिया, अब N हमारे पास आगय N की वैल्यू 38 आगी, अब SN क्या होता है, N upon 2 into 2A plus N minus 1 into D, यह फोर्मूला होता है, यहां से N की वैल्यू रख दीजे, 38 by 2, 2 into A, A की वैल्यू है 17, प्लस N की वैल्यू है 38 minus 1 into 9, यह हमारे पास complete आगया, अब देखिए, उसको solve करेंगे, तो यह कट जाएगा, यह 19 ही बचेग 17 दुनी कितरे होते है, 34 होते है, प्लस 37 मुना कितरा जाएगा, इसको further solve करना है, multiply करना है, comment box में इसका answer जरूर होताना है, क्योंकि अब इसमें कुछ नहीं बचा है, जो भी आपका answer आगा, वही sum होगा, कितरे बद होगा, 38 बद होगा, तो यह था हमारा question number 6, बिल्कुल ही easy अभी next question की हम बात करते है, तो देखे, question number 7 हमारा क्या बोल रहा है, find the sum of first 22 terms of an AP, ठीक है, पहले 22 terms का हमें क्या निकालना है, sum निकालना है, in which d बराबर 7 and 22nd term is 149, मतलब एक common difference हमें दिया गया है, और last term, मतलब जो last term है, 22nd term हमें दिया गया है, मतलब यह last term हो गया, हमें 22 terms का sum निकालना है, उसके लिए हमें d बराबर दे रखा है, और a 22 दे रखा है, आप ऐसे मालेज़े, a 22 की value 149 दे रखी है, find क्या करना है हमें, s22 यहाँ पर find करना है, सबसे important चीज़े देखिए, इस question को जहां से समझना है, कि बहुत easy question होने वाला है, s22 निकालना है, मतलब 22 पत है आपको यहां से, कि n तो 22 है, ठीक है, n पता है हमें, अब देखे, d की value भी पता है, 7 है, ठीक है, d की value पता है, n की value पता है, तो हमें निकालना क्या है, हमें पहला पद तो चाहिए न, पहला पद में लेगा, तभी हम sum का formula अप्लाई कर सकते हैं, तो यहाँ पर देखिए, a 22 क्या होता है, a plus 21 b, यहीं होता है, अब यहां से देखे, यह value हमें बेर रखी है, यह रखे, तो यह निकाल सकते हो, आराम से, आराम से निकाल सकते हो, यह कितने बेर रखी है, 149, a plus 21 into 7, तो यह आ जाएगा 149, और a plus 147, अब देखे, a की value कितने आगी है, हमारे पास, a की का formula क्या होता है, n by 2 into 2a plus n minus 1 into d, इसके अंदर यह सारी value रखवा, ठीक है, मैं इसको यहां से साफ कर देता हूँ, इसको यहां से साफ किया है, यहां values रखेंगे, तो n की value तो 22 by 2, into में क्या आजाएगा हमारा, 2 into a की value हमारे पास 2y है, plus n कितना है, 22 minus 1 करेंगे, तो सिधा 21 बन लिख देता हूँ, और d की value 7 है, यह देखें, 2 से कट गया, 11, यह कितना आजाएगा, 24 plus 27, 47, add करके और multiply करना है, इसको 11 गुमा कितना करना है, 151, और इसको जो भी आप multiply करके बताओगे, वही आपका answer होगा, तो यह था बिल्कुल easy से, सिर्फ क्यूशन को ध्यान से दे बॉर्ड एक्जाम में आते हैं, और long कुशन ही आते हैं, multiple वाले नहीं आते हैं इसे सबसाइद से, यह घ्यान रखेगा, next question लेखते हैं, question number 8, question number 8 हमें बोल रहा है, find the sum of first 51 terms of an AP, whose second and third term are 14 and 18 respectively, मतलब हमें sum निकालना है, 51 पदों का sum निकालना है, और उसके लिए हमें दे क्य है, और हमें क्या दे रखे है, third term, मतलब तीसरा पद हमें दिया हुआ है, मतलब given condition में हमें क्या-क्या दिया हुआ है, एक second की value दे रखी है, और एक third की value दे रखी है, कितनी कितनी, 14 और 18, ठीक है, यह दे रखे, 14 यह 18, और हमें निकालना कितना है, sum निकालना है, 51 terms का, S51 हम निकालना है, ठीक है, अब सबसे पहले तो हमें यह ध्यान में आना चाहिए, कि हमें जरूरत क्या-क्या है, सबसे पहला यही अप्रोच कर वाप, इसके लिए आपको क्या-क्या जरूरत है, कि N तो 51 है ही, मतलब A चाहिए या आपको D चाहिए, यह दोना अगर चीजे आपक क्या-क्या निकाल होगे, तो यही चीज हम कहां से निकालेंगे, यह दोनों चीज हम यहां से निकालेंगे, ठीक है, A2 की value मतलब A2 दिया हो तो इसको हम कैसे लिखेंगे, A plus D लिखेंगे, यह equation मिलगी, second A3 दिया होगा, मतलब A plus 2 दिया जाएगा, यह equation number 2, इन दोनों को solve कर दीजे आप elimination से, इसको eliminate करेंगे, यह minus का sign हो जाएगा, तो यह कितना बचेगा, minus का D बचेगा, यह minus का 4 बचेगा, तो D की value आगे 4, बिलकुल easy दरीके से होते है equation, ठीक है, D की value चाहना आगे, अब यह value आप रख दीजे, किसी भी equation में चाहिए, इसमें रख लिजे, चाहि से A की value आगे 10, अब देखे, A भी पता है, D भी पता है, N भी पता है, N यहाँ पर है, 51 ता इसका ही तो निकालना है, तो formula में पुटकी से, सारी चीजे, formula आपको बता ही है, और इसको आगे आपको solve करना है, और comment box में इसका answer जरूर बताना है, जरूर इसको try करना है, कुछ प्रोगम आती है, तो telegram group में आप question post कर सकते हैं, आपको complete solution आपको दूँगा, हर आपका doubt solve करूँगा, तो अगर आप लोगो को आज की class अच्छी लगी हो, तो यार जादर जादर इसको share कर दीजे, अपने सभी friends में, और channel पर नहीं है, तो channel को ज़रूर subscribe करें, और bell icon को press कर की उसका notification आपको मिलता रहे है, और कोई भी concept आप मिस ना करें, मिलते हैं next class में